स्लाम अलेकुम, मेरा नम सर यासीन है, मैं यूहम सुमीद मल्टी मीडिया चैनल की तरफ से आपको खुश्याम देव कहता हूँ आज हम बैलोजी के लास टैंट का लेक्टर नमबर 23 डिसक्स करेंगे पत्री कैसे बनती है, उसके काजीज क्या है, उसको कैसे रुमूव किया जाता है जब यूरेन कांसेटिटी हो जाए, यानि काम पानी पिया जाए, यूरेन गाड़ा हो जाए तो सूरतिहाल में हमारे गुर्दे में salt कटे हो जाते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं ये kidney के अंदर salts जो है वो concentrator घारे हो जाते हैं वो कटे होते होते स्टोन पत्र जो है बन जाते हैं kidney stone जो है वो वो इसे हम पत्री भी कहते हैं उसमें calcium oxylate शाम gentleman कैल्चियम, आमोनियम फासफेट और यूरी केसर, बलर्ड में यूरी केसर ज्यादा हो जाए, तब भी चांसिस हो जाती है, किडिने स्टोन के, तमाटर जो है, इसका बीज को यूटिलाइस किया है, बीज में कैल्चियम आॉकसलेट मौजूद होता है, उससे अकसर जो है, वो किडिने स्टोन हो जाती है, साइज, लाज क्रिस्टल कैनाट पास थो यूरीन एंट फॉर्म, हार्ड डिपॉजिट कार्ट केडिने स्टोन, जब ये बड़े-बड़े जो है, वो क्रिस्टल के अंदर बाँ जाती है, तो ये किडिने की नालियों में से नहीं गुज़ पात ये यूरीटर नाली में स्टोन जो है वो चलेंगे हैं, या इस स्टोन में भी यूरेनरी ब्लेडर मसाने के अंदर भी गुर्दी पत्री जो है जैसा कि आप फिगर के अंदर ये देख रहे हैं, गुर्दे की पत्री की जो बनियादी वजुहात हैं, उसमें पहला है एज, इंसान की उमर जो जो बढ़ती जाती है तो ज्यादा उमर के साथ जो है चांसिस गुर्दे में पत्री के ज्यादा हो जाते हैं, डाइट, खाने का बड़ा एहम असर है गुर्दे की पत्रियों के अंदर, अक्सर वो लोग जो ज्यादा सबजियां इस्तमाल करते हैं, और ग ज्यादा हो जाते हैं, इसके लावा बाद लोग टेबलेट्स यूज़ करते हैं विटामन सी और डी की डेली इस्तमाल करते रहते हैं, बगएर वज़ा के वैसी उन्हें डाक्टर की कंसलिटेशन के बगएर ही विटामन सी की टेबलेट यूज़ कर ली, डी की बहुत ज्या ज्यादा बगएर विटामन सी और डी की टेबलेट्स डेली खाएं तो आप पहले अपने फजीशन से कंसल्ट करें, ऐसा ना हो कि आपको गुर्दों में पत्री पढ़ जाएं रिकरिंग यूरिटरी ट्रियक्ट इंफक्शन बार बार बाज लोगों के गुर्दों में इंफक्शन होते हैं, जखम होते हैं बार बार तो अगर बार बार जखम हो जाएं तो तब भी पॉसिबिलिटी है कि हो सकता है उनमें बाद में गुर्दों में पत्री पढ़ जाए Less intake of water सबसे बड़ी हम वज़ा है असल में गुर्दों में पर्थरी पढ़ने की वज़ा यही है कि हम पानी जो है वो काम पीते हैं एक गलास पी आदा दिन गुज़र गया पूरा दिन गुज़र गया तो यह नि थोड़ा पानी की तरफ हमारी concentration बहुत काम होते है जो हमें चाहिए हर डेड़ दोगंडे के अंदर अंदर एक गलास पानी का लाजमी पी लेना चाहिए ताके हमारा खून concentrate रहा हो खून dilute रहे अगर खून concentrate होगा पानी काम पीएंगे definitely गुर्दों में असल में लोगों को पर्थरी ज्यादा पढ़ती ही कम पानी पीने की वज़ा से है alcoholic consumption ये भी एक वज़ा है वो लोग जो पानी के जगा पर alcohol बहुत ज्यादा यूज़ करते हैं severe pain kidney असल में बैक साइड पर के किटिनी से यू इस तरह पेन आती है तो गुर्दे में शदीद दर्द होती है लोवर बैड पेट के निचले से में जहां गुर्दे मर्यूद होती है अक्सर ही होता है कुड्री में स्टोन आज़े तो vomiting बार बार आती है उल्टी यां बार बार आना शुरू हो जाती है frequent urination बार बार urine आता है सारा दिन urine आ रहा है रात को भी तीन चार दफाउट के urine करना पर रहा है तो इसका मतलब उन लोगों के गुर्दों में हो सकता है पत्री पढ़ गई हो false smelling urine with blood and pus urine इसे smell बहुत ज़्यादा आती है उसमें होना ना शुरू हो जाता है और बाज़कात पस रिशा पढ़ जाता है तो यह भी सेम्टम्स हैं किंड़नी स्टोन के about 99% kidney stone can pass through the urine system by drinking plant 99% जो पत्री हमारे जिसमें पढ़ती है ना अगर हम पानी बहुत ज़्यादा पी लें तो वो खुद बाखुद हमारे गुर्दे से साल्ट पानी में मिक्स होंगा यूरीटर के जिरीए बाहर खारिज कर दें क्योंकि जब पत्री पड़ी तो इंताई चोटे साइज में होती है अगर बहुत ज़्यादा पानी शुरू कर देंगे पीना तो आटमेटिकली वो डिल्यूट हो जाए कि साल्ट पानी में डिजॉ साइज बहुत बढ़ा हो गया किडिनी के अंदर तो फिर उसका उपरेशन कर्माना पड़ता है सर्जिकल ट्रीटमेंट जिसमें डॉक्टर ओपारेट करता है किडिनी के अंदर से उपरेट करके उस पत्री को बाहर निकाल देजा सर्जिकल टीटमेंट अफैक्टिडे ये आपनेंड स्टोन रेमोग तीसर तरीका जो है वो प्लाई किया जाता है वो है मीडियम साइज की पत्री के लिए उसको लिफो ट्रिप्सी कैसे हैं जैसे आप देखने हैं नॉन शॉक लेक्टिकल वेवस जो है गुर्दे पर वेवस डाली जाती है श्वाय डाली जाती है वो जो स्टोन जो रेत के जरुव में तबदील हो जाती है वो यूरिन के जरीए जिसन से बाहर खारीज हो जाती है तो इस तरह शॉओं के जरीए भी केंडिनी के अंदर से पत्री को निकाला जा सकता है